सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार और मकर संक्रांति, लोहड़ी, पोंगल और पीहू की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो आज बहुत ही अच्छी चटकदार इस साल की पहली धूप निकली है और काम करने में बड़ा ही आनंद आ रहा है। सबसे पहले आपको मौसम का हाल बताऊँ तो तो अभी लंच हो चुका है हमारा और लंच के बाद में मैंने किचन को क्लीन कर रही हूँ। ये जो कि डेली का रूटीन रहता है। बहरहाल आज के वीडियो में मैं आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ अपना लंच के बाद का रूटीन और साथ ही साथ अपनी Thursday की पूजा और कुछ रेसिपी जो कि मैंने तैयार की है मकर संक्रांति के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ मकर संक्रांति की पूजा होती है। तो अभी बस सारा किचन साफ़ करने के बाद में यूटेंसिल वगैरह जो भी थे उनको क्लीन कर दिया। उसके बाद में कुछ ग्रॉसरी थी और उन ग्रॉसरी को मैं रिफ़िल कर रही हूँ। तो पहले ही मैंने सुबह में ये कंटेनर वॉश करके रख दिए थे। आज धूप निकली थी जैसा कि मैंने बताया, तो बहुत अच्छे से सूख गए हैं। और उसके बाद में मेरे जितने भी ये दाल मसाले वगैरह जो भी थे ना, वो मैंने इसके अंदर रिफ़िल कर दिए हैं। और आजकल सर्दियों में ना लंच के बाद में कुछ मीठा खाने का दिल करता है, तो मैं थोड़ा सा गाजर का हलवा जो है वो बनाया था, वो खा रही हूँ। और कपड़ों का ढेर आप मेरे बराबर में देख सकते हैं, ये तो दिन भर के काम होते हैं जो कि चलते रहते हैं। और जैसा कि मैंने आप सबको बताया कि सुबह में बहुत अच्छी धूप निकली थी, तो मैंने आज काफ़ी सारे कपड़े वॉश किए थे और अपनी जो क्विल्ट वगैरह है उनको भी धूप में रख दिया है। और अब मैं जितने भी कपड़े मेरे ड्राई हो गए हैं उनको अपनी अपनी जगह पर रख रही हूँ। और कपड़ों को जब भी हम फ़ोल्ड करते हैं, उनको प्रॉपर तरीके से फ़ोल्ड करके अगर रखते हैं तो एक तो कम स्पेस में भी आ जाते हैं, दूसरी चीज़ ये कि ये देखने में भी अच्छे लगते हैं और आपको आसानी से मिल जाते हैं। तो मैं हर तरह के कपड़ों की अलग-अलग कैटेगरी बना करके उनको उन्हीं के स्थान पर रखती हूँ और अच्छी तरीके से रखने से अपना काम तो हल्का होता ही है, एक बार का काम थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, उसके बाद पूरे सप्ताह भर तक का आराम हो जाता है। तो अभी लगभग तीन सवा तीन बजे का टाइम होगा। अभी जितने भी कपड़े ड्राई हो गए थे तो वो मैंने रख दिए। और आप देख सकते हैं पूरी प्लेट भर के कान्हा जी के भी वस्त्र थे जो कि मैं हमेशा डेली ही वॉश करते हैं, वो भी पाँच छः जोड़ी इकट्ठे हो गए थे, वो सूखे नहीं थे, लेकिन आज एक ही दिन की धूप में अच्छे से ड्राई हो गए। बेडशीट को रोल करके रखने से पिलो कवर के अंदर रखती हूँ मैं, इस तरीके से करने से ये बहुत कम स्पेस में आ जाती है। और एक पिलो कवर इसी के अंदर रख देती हूँ फोल्ड करके। इस तरीके से अगर आप फैला करके रखेंगे तो आपका ये पिल्लो बन जाएगा।
अब सारे कपड़े फोल्ड करने के बाद में आज मैंने थोड़े से पौधे लिए थे, जो चलती फिरती नर्सरी आती है ना, तो उनसे लिए थे। कुछ कैलेंडुला लिए थे मैंने और कुछ गजानिया लिए थे। दोनों ही मैं इस प्लांटर के अंदर लगा रही हूँ। इस प्लांटर के अंदर पहले मेरे गुलदाउदी लगे हुए थे, लेकिन यहाँ पर बहुत भारी ओस पड़ रही थी काफ़ी टाइम से, पूरा फर्श गीला हो जाता है। इनफैक्ट अभी भी बहुत ज़्यादा ठंड रहती है, तो लेकिन आज धूप निकली थी तो मैं इसको लगा रही हूँ। और वो गुलदाउदी ख़राब हो गए थे जिसकी वजह से मुझे निकालना पड़ा। तो ये देखिए मैंने ये जो प्लांटर बनाए थे ना, डीआईवाई प्लांटर, ये भी तब से खाली रखे थे। आज इसके अंदर मैंने गजानिया लगा दिए हैं और ये मेरे प्लांटर भी बहुत सुंदर थे और अब फूल लगने के बाद में और भी ज़्यादा खूबसूरत हो गए हैं। ये दो गजानिया लिए थे मैंने आज, इनको लगा दिया। और ये लिए थे मैंने कैलेंडुला। इसके पत्ते ना बिल्कुल पालक के पत्तों की तरह <laughs> लगते हैं मुझे और ये फूल बहुत लंबे समय तक देता है अगर इसकी अच्छे से देखभाल की जाए। बहरहाल प्लांट लगाने के बाद में मैं आ गई हूँ अंदर और आज मुझे मंदिर की क्लीनिंग करनी थी, क्योंकि अन्वेषा जब भी पूजा करती है बहुत ज़्यादा तेज़ लौ जला देती है और मंदिर जो है वो यहाँ से बहुत काला हो जाता है। सो फाइनली आज मैं और मैंने यहाँ पर मंदिर की सफाई कर रही हूँ अच्छे से। और आज मैंने केवल सोप वाटर से ही क्लीनिंग की है इसकी और फिर भी ठीक ठीक ही हुई है। मतलब जो चमक आती है मेरी, जो सॉल्यूशन बनाती हूँ वो वाली तो नहीं आई है, लेकिन हाँ फिर भी अच्छी क्लीनिंग हो गई है। तो मैंने बस अभी मंदिर में सारे भगवान जी को फिर से स्थापित किया और अब आ गई हूँ उनका भोग बनाने के लिए। तो भोग मैं बना रही हूँ मैं बेसन की खीर। और बेसन की खीर के बनाने के लिए बहुत ही आसान है। इसको मैंने देसी घी में अच्छे से भून लिया है। जब थोड़ा सा ब्राउन हो जाता है ना बेसन, उसके बाद में मैंने एक साथ ही इसके अंदर जो है वो डाल दी है शुगर और ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं, इलायची पाउडर भी हैंड टू हैंड डाल दिया है। और अब बस थोड़ा सा पानी डाल करके विस्कर की हेल्प से चलाऊंगी जिससे कि इसके अंदर लम्स ना पड़े। और अभी बस मेरा ये बेसन की खीर बन गई है और अब आ गई हूँ मैं पूजा करने के लिए। तो वीरवार की पूजा यानी कि Thursday की पूजा मैं कुछ इस तरीके से करती हूँ। भोग जो मैंने बनाया था बेसन का वो मैंने भगवान जी के लिए रख दिया है और एक कलश में जल भर के यहाँ पर स्वास्तिक बनाया है वो रख दिया है मैंने जल। और इसके बाद में सभी भगवान जी को मैं तिलक करती हूँ रोली से। और विष्णु भगवान जी हैं, नारायण को हम जो तिलक लगाते हैं वो चंदन का तिलक लगाते हैं। तो नारायण को और साईं बाबा को, भोलेनाथ को, कान्हा जी को, सबको चंदन का तिलक लगाया जाता है। तो यहाँ पर मैं चंदन का तिलक लगा रही हूँ। और तिलक लगाने के बाद में मेरे कुछ पाठ रहता है या मंत्र रहता है। पाठ विष्णु सहस्त्र नाम का मैं पाठ करती हूँ। तो पढ़ने में थोड़ी दिक्कत होती है और अभी हम गृहस्थ जीवन में हैं तो कई बारी ऐसा होता है बहुत सारी मिस्टेक्स हो जाती हैं। तो मैं कोशिश करती हूँ कि अपने सुन लूँ, अगर मैं मोबाइल में सुनती रहती हूँ तो ध्यानपूर्वक सुन लिया जाता है। और मैं इस बीच में अपना दो तीन मंत्र होते हैं उनमें से जो भी मेरे को लगता है कि आज इसका कर लेती हूँ तो वो मंत्र का मैं जाप कर लेती हूँ।
विकार मिटाओ पाप हरो देवा स्वाति कष्ट हरो देवा। श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ, श्रद्धा प्रेम बढ़ाओ, संतन की सेवा।
मैं घर में गीता का पाठ भी करती हूँ, जिसके ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ दो पेज ही मैं डेली पढ़ पाती हूँ। तो मैंने अभी गीता जयंती से ये शुरुआत की थी और आप सच्चे मन से, पूरी श्रद्धा से जो भी पूजा पाठ करते हैं वो भगवान उसको स्वीकार करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम ढेर सारे पाठ करें, बहुत सारे मंत्रों का जाप करें और हमारे मन में अगर श्रद्धा नहीं है या सच्चाई नहीं है तो हम उस चीज़ को भगवान स्वीकार करेंगे। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि बहुत सारी गलतियाँ हम भी करते होंगे पूजा में, मैं भी करती होंगी, लेकिन सच्चे मन से, सच्ची श्रद्धा और विश्वास के साथ में जो भी पूजा करती हूँ वो भगवान स्वीकार करते हैं और इसी से मेरा विश्वास भी उनके प्रति बहुत ज़्यादा बढ़ता जाता है। तो भगवान तो देखिए बच्चों को हर रूप में स्वीकार करते हैं, कभी कुछ गड़बड़ हो जाती है, कभी कुछ गड़बड़ हो जाती है। मैं खुद को ज्ञाता नहीं कहती, मैं भी सीख रही हूँ, लेकिन हाँ जितना भी मैं सीख पाई हूँ उसके अनुसार मैं उसको करने की कोशिश ज़रूर करती हूँ।
मोहि मीठे देव सुदामा के कंबल रुचु रुचु भोग लगाओ रसिया, मेरे मन बसिया। ये भोजन क्या क्यों हरी, ये अमृत हो जाए। मेरा इसमें कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा। तेरा तुझको सौंप के क्या लागे है मेरा। शांति शांति शांति। बंसरी वाले सांवरे देव दर्शन एक बार। भक्ति चरणों की दीजिए, छुटे न तेरा द्वार। ऐसी झांकी शाम की मेरे मन में समाई। जब चाहे दर्शन करूँ, झटपट आँखें मीचूं। जब चाहे दर्शन करूँ, झटपट आँखें मीचूं।
तो कुल मिलाकर के मंत्रों का जाप किया, गीता का पाठ किया, अपना विष्णु सहस्त्र नाम सुना, उसके बाद में भगवान को धूप दीप दिया, उसके बाद में भगवान को भोग लगाया। भोग लगाने के बाद में आचमन करती हूँ इस तरीके से और उसके बाद में बारी आती है दिए जलाने की।
ये तो मैं
आप सबके साथ में बहुत बार शेयर कर ही चुकी हूँ। और एक बात और ज़रूरी कहूँगी कि ज़रूरी नहीं है कि हम आठ माला सोलह माला का जाप करें और हमारे मन में अगर सच्चाई नहीं है तो वो पूजा फलीभूत नहीं होती है। तो कोशिश करें चाहे छोटी ही पूजा सही, लेकिन उसको अच्छे भाव से और श्रद्धा भाव से, सच्चे मन से करें तो वो बहुत अच्छे से फलीभूत होती है। तो यहाँ पर देखिए मेरे विष्णु सहस्त्रनाम का जाप चल रहा है और साथ ही साथ जो मैंने भोग लगाया था वो 15-20 मिनट के बाद में मैंने उठा लिया है। मैं बहुत ज़्यादा देर तक के लिए भोग को नहीं रखती हूँ वहाँ पर।
और अभी इस भोग को फिर से गर्म करके, क्योंकि ठंडा हो गया था, सबको बांट दूंगी। इस तरीके से भोग सही समय पर सबको प्रसाद के रूप में मिल जाता है। तो बस अभी मैंने पूजा कर ली है, भोग भी वितरित कर दिया है, वितरित कर दिया है। उसके बाद में बारी थी खाना बनाने की। तो कुकिंग का काम तो देखिए कहीं पर भी जाओ कुछ भी हो, कुकिंग का काम तो करना ही पड़ता है। तो मुझे अभी मकर संक्रांति की भी कुछ तैयारी करनी है और कल लोहड़ी है, इस करके मैं नहीं कर पाऊँगी। तो उन दोनों चीज़ों की मैं तैयारी अभी करके रख रही हूँ। इसी के लिए मैंने पहले खाना बना दिया है और उसके बाद में अब मैं एक कढ़ाई में भून रही हूँ तिल। तो ये लगभग 250 ग्राम तिल हैं जिनको मैं थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी, जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए और इसके अंदर अगर थोड़ा बहुत भी मॉइस्चर हो तो वो भी निकल जाए। तो तिल को रोस्ट करने के बाद में, इनको ठंडा करने के बाद में मैं ग्राइंडर में हल्का सा ग्राइंड कर लूँगी। और जब तक ये ठंडे हो रहे हैं, मैं यहाँ पर थोड़ा सा नारियल का बुरादा लगभग 100 ग्राम के करीबन मैंने लिया है, उसको भी हल्का सा रोस्ट कर लूँगी। और रोस्ट करने के बाद में इसको भी ठंडा करने के लिए अलग पैन में निकाल दूँगी। तो इसको बस सिम फ्लेम पर करना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं करना, वरना जल जाता है। तो ये देखिए, ये है मेरे नारियल का बुरादा रोस्ट किया हुआ और ये है तिल 250 ग्राम के करीबन, और इसको भी मैंने हल्का सा ग्राइंड कर लिया है। अब मैंने एक कढ़ाई में फिर से दो बड़े चम्मच देसी घी लिया है और उसके बाद में मैंने लिया है यहाँ पर आधा किलो मावा या फिर खोया भी बोल सकते हैं इसको। मावा लेकर के मैंने इस घी के अंदर डाल दिया है और बिल्कुल लो फ्लेम पर मैं इसको अच्छे से रोस्ट करूँगी या फिर भून लूँगी, जिससे कि घी इसके अंदर मिक्स हो जाए और ये मावा जो है ये अच्छे से भुन जाए। इसको भूनना इसलिए भी ज़रूरी होता है जिससे कि इसके अंदर फंगस ना लगे और ये हमारा लॉन्ग टाइम तक स्टे करे। अगर घी मिला लेंगे तो हमारे जो मैं बनाने जा रही हूँ, लड्डू बना रही हूँ मैं तिल के, वो अच्छे बनेंगे और अलग से आपको कुछ भी मिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए बिल्कुल भी ये इसके ऊपर चिपका नहीं है। इस खोए या मावे को मैं अपने तिल और नारियल के बुरादे के ऊपर डाल दूँगी और साथ ही डाली है मैंने थोड़ी सी किशमिश, जिससे कि और थोड़ा सा टेस्ट आ जाए। इसको थोड़ा ठंडा करूँगी, फिर आगे का प्रोसेस मैं इसमें करूँगी। दोस्तों रात के 10 बज चुके हैं, हमारा डिनर वगैरह सब उस काम से फ्री हो गई हूँ मैं और वापस से आ गई हूँ अपने लड्डू बनाने के काम को पूरा करने के लिए। तो इसमें मैंने थोड़ा सा मीठा कम ही रखा है और मीठा मैंने यूज़ किया है पाउडर शुगर, जिसको मैंने घर पर ही तैयार किया था। नॉर्मल शुगर को अगर आप ग्राइंड कर लेते हैं बिल्कुल बारीक तरीके से तो पाउडर शुगर बन जाती है। तो उसको मैंने यहाँ पर डाला है अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद में फिर इसके लड्डू बना लेने हैं और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और बिल्कुल भी ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। मैं लड्डू बना चुकी हूँ और उसके बाद में थोड़ा सा मैंने यहाँ पर पंजीरी भी बनाई है। अन्वेषा के पापा को पंजीरी ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने थोड़ी सी पंजीरी बना करके भी रखी है। और इसके बाद में मैं बस अपना रात का नाइट स्किन केयर रूटीन करूँगी। दोस्तों, मकर संक्रांति की जो चीज़ें बनानी थी वो तो मैंने बना ली है, अब लोहड़ी की तैयारी सुबह को शुरू होगी। तो बस ऐसे ही आज का दिन गया है, इसी तरीके से मैं पूजा करती हूँ। यही थी मेरी मकर संक्रांति की तैयारी। आशा करती हूँ आपने आज का वीडियो एंजॉय किया होगा। कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। और आपको फिर से एक बार लोहड़ी, मकर संक्रांति, बिहू, पोंगल की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप हमेशा स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें, ऐसी ईश्वर से मेरी कामना है।